नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और postal study की नई वीडियो में। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे Odisha Circle MTS जो एग्ज़ाम हुआ है आपका छब्बीस दिसंबर को, उसकी आंसर की के बारे में। तो दोस्तों वीडियो में अंत तक बने रहे। तो शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। तो क्वेश्चन नंबर एक, तीस बारह दो हज़ार बीस को खोला गया पचास हज़ार रुपये का एक किसान विकास पत्र कब परिपक्व होगा? ठीक है, के वी पी तीस बारह दो हज़ार बीस को ये ओपन किया गया, तो कब ये परिपक्व होगा? तो राइट आंसर रहेगा इसका ऑप्शन नंबर बी तीस चार दो हज़ार इकतीस, क्योंकि ये एक सौ चौबीस महीने का होता है आपका, इसकी वैलिडिटी, तो आप लगा लें। ठीक है, दस साल चार महीने। आगे बढ़ेंगे अपने अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है हमारा, प्रति वर्ष एक हज़ार रुपये की बीमा राशि पर एंडोमेंट एश्योरेंस संतोष का अंतिम घोषित बोनस क्या है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए बावन रुपये। ठीक है, तो आगे बढ़ेंगे अपने अगले क्वेश्चन पे। व्यवसायों और संगठनों के लिए डाक डाकघर नेटवर्क के माध्यम से बिल अपने बिल या अन्य भुगतान एकत्र करने का एक स्मार्ट विकल्प कौन सा है? तो राइट आंसर है ई भुगतान, ई पेमेंट। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ेंगे अपने अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है सर क्वेश्चन नंबर फोर, वह कार्यालय जो एक Postal Circle के मुख्यालय में स्थापित होता है और बिना पते के या अस्पष्ट या फिर अपूर्ण पते के साथ दावा न किए गए और अस्वीकार किए गए पते पत्रों और पत्रों से संबंधित होता है, उसे कहते हैं। तो राइट आंसर रहेगा option number B returned letter office. ठीक है, क्वेश्चन नंबर पाँच है, निम्नलिखित में से कौन सा युगल युगम गलत सुमेलित है? चार ऑप्शन, चार है आपके पास बने हुए क्वेश्चन नंबर पाँच में। तो इसमें जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा आपका ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, डीबीओ पोस्टल स्टोर डिपो। ठीक है, डीबीओ का मतलब डिस्ट्रिक्ट बैग यूनिट होगा। ठीक है, तो आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा सही है? इनमें से कौन सा सही है? क्वेश्चन नंबर छः, इसका राइट आंसर है सी, ए और बी दोनों। ठीक है, केवल पत्रों के लिए चिन्हित लेटर बॉक्स का उपयोग केवल पत्रों और पोस्ट कार्ड की पोस्टिंग के लिए किया जाना है और क्यूएमएस पत्रों में गंतव्य शहर के नाम के नीचे पूरा पिन होना चाहिए। तो राइट आंसर रहेगा ए और बी दोनों, आ, क्योंकि ये हिंदी में ही भेजा है सर ने, जिन्होंने भी भेजा है हमें ये, तो हम इसमें ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते, उसके लिए माफ़ी चाहेंगे। तो क्वेश्चन नंबर सेवन है, आईएनएस जहाज़ों में उपस्थित नौसेना कर्मचारियों को लिखे गए पत्र किस तरह संबोधित किया जाना चाहिए? तो option number C fleet mail office Bombay को संबोधित किया जाना चाहिए। ठीक है, कोई अगर इसमें मुझसे गलती हो जाए तो आप लोग माफ़ कर दीजिएगा और कमेंट में बता दीजिएगा, क्योंकि हिंदी में थोड़ा अपना भी समझ नहीं आता है पूरा। ठीक है, तो आगे है, पत्रों के शीघ्र वितरण के लिए निम्नलिखित में से कौन सा वांछनीय है? चार ऑप्शन है आपके पास, तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी सभी। तो ये सारे ऑप्शंस राइट है इसमें। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर नौ है, आ, post box के किराए की अवधि किस तारीख से शुरू होती है? तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए, महीने के पहले दिन से जिसमें post box आवंटित किया गया होगा।
From the first day of month, जिस मंथ में अलॉटमेंट हुई है उसकी, ठीक है। तो किस कार्यालय में बैग में डाक सम्मान सामान की वितरण पोस्ट बैग की प्रणाली उपलब्ध है? तो चार ऑप्शंस है, इसमें राइट आंसर होगा सभी वितरण post office, all delivery post office में पोस्ट बैग की सुविधा उपलब्ध है। आगे है क्वेश्चन नंबर इलेवन, आधिकारिक डाक पत्रों के वितरण के समय कम शुल्क या टिकट लगाने पर जब डाक का पर्याप्त रूप से भुगतान किया जाता है तो वह कितने शुल्क से किया जाता है? चार ऑप्शन है आधिकारिक के मामलों में, ठीक है। तो ये क्वेश्चन मैक्सिमम हर एक सर्कल में पूछा गया है इस बार, ठीक है। तो राइट आंसर है कमी के समान ही होगा। जहां आधिकारिक डाक पत्र सेवा डाक टिकट के बजाय एक साधारण डाक टिकट का उपयोग किया जाता है तो वहाँ किया किया जाएगा। चार ऑप्शन है आपके पास, पत्र को डाकघर द्वारा आधिकारिक डाक पत्र के रूप में मान्यता दी जाएगी, अनियमितता को डाकघर के अधिकारी प्रभारी द्वारा लाया जाएगा जिस पर संबंधित अधिकारी की सूचना पर पत्र को पोस्ट किया गया था, और यदि लगातार घटना होती है तो अनियमितता को परिमंडल के प्रमुख के पास लिया जाएगा। तो ये उपरोक्त सभी राइट आंसर है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तेरह है, अपंजीकृत पार्सल का वजन कितने से अधिक नहीं होना चाहिए? तो चार किलो से अधिक नहीं होना चाहिए। Option number A right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, कितने वयस्क संयुक्त रूप से डाकघर बचत खाता खोल सकते हैं? तो ऑप्शन नंबर बी केवल दो राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, सुकन्या समृद्धि खाते एसएसए में बाद में जमा कितने किसके गुणकों में किया जाता है? तो ऑप्शन नंबर सी है in the multiple of fifty rupees, पचास के गुणकों में, ठीक है। <clears throat> क्वेश्चन नंबर सोलह, निम्नलिखित में से कौन सा गलत है? इनमें से कौन सा गलत है क्वेश्चन नंबर सोलह में? तो option number D right answer हो जाएगा, उपरोक्त में से कोई नहीं, ये सभी सही है, इनमें कोई भी गलत नहीं है। डाक निर्देशालय का जो डी अनुभाग होता है वो सेंट्रल बैगिंग यूनिट के रूप में कार्य करता है। सर्कल बैग कार्यालय बैग की खरीद और वितरण से संबंधित व्यापार से संबंधित है। बीओ के अलावा हर डाकघर को यूनिट बैग ऑफिस के रूप में पहचाना जाता है, ठीक है। तो राइट आंसर है डी। आगे चलेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा सही है? इनमें से कौन सा सही है? चार ऑप्शन है क्वेश्चन नंबर सत्रह में, तो इसमें राइट आंसर है option number C, parcel bag due bag नहीं है और जब इन्हें भेजा जाता है तो अनयूजुअल के रूप में माना जाता है, अनयूजुअल मेल के रूप में, असामान्य मेल के रूप, असामान्य मेल के रूप में। क्वेश्चन नंबर अठारह है, निम्नलिखित में से कौन सा गलत है? मेल बैग दे बैग नहीं है, आ, खाता बैग दे बैग नहीं है, पैकेट बैग दे बैग नहीं है और कैश बैग दे बैग नहीं है। क्वेश्चन नंबर अठारह, ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इनमें से कौन सा गलत है, तो मेल बैग दे बैग नहीं है, ठीक है, ये गलत हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर उन्नीस पे, आ, जब दूर दराज के स्थानों पर बहुत सारे बैग उपलब्ध हो तो किस सुविधा का उपयोग किया जाता है? चार ऑप्शन है यहाँ पे आपके पास, तो राइट आंसर होगा केज टीवी, केज टीवी का उपयोग किया जाता है। निम्न में से कौन सा सही है? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, ठीक है, तो परीक्षण कार्ड सेवा पोस्ट कार्ड है, सेवा पोस्ट कार्ड है, परीक्षण कार्ड सेवा पोस्ट कार्ड है। और परीक्षण कार्ड मार्ग द्वारा अग्रेषित किया जाना चाहिए यदि उसमें कोई उसमें चिन्हित हो, ठीक है। तो परीक्षण कार्ड स्टेशन बंडल में शामिल किया जाना चाहिए और उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पूछा गया है आपका इसमें से कौन सा सही है, तो इसका ऑप्शन नंबर ए भी सही है और बी भी सही है, ठीक है। क्योंकि जो ट्रायल कार्ड होते हैं वो सर्विस पोस्ट कार्ड होते हैं <clears throat> और ट्रायल कार्ड में अगर कोई रूट दिया गया है तो उसको उस रूट से भेजा जाना चाहिए। तो दोनों ही सही है, मुझे सही समझ नहीं आ रहा है इसमें कि ये क्वेश्चन कैसा है, ठीक है। तो इसका दोनों ही सही है इसमें ये आ, आप देख लीजिएगा। बाकी जब भी आपका आंसर आता है शायद कॉमन क्वेश्चन मिल सकता है इसका आपको। तो 21 question number, option number D right answer है इसमें, उपरोक्त में से कोई नहीं। इनमें से कौन सा गलत है? इनमें से कोई भी गलत नहीं है, ठीक है। तेरह पोस्टल सर्कल्स है, डाक संचार मंत्रालय के अंतर्गत आता है और शीर्ष प्रबंधन निकाय डाक सेवा बोर्ड है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर बाईस है, Postal Circle के मुख्यालय के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा गलत है? ओडिशा भुवनेश्वरम, दिल्ली नई दिल्ली, बिहार दरभंगा। तो बिहार दरभंगा गलत है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे। रविवार और राष्ट्रीय अवकाश पर निम्नलिखित में से कौन सा कार्यालय कार्य करता है? तो नाइट पोस्ट ऑफिस कार्यालय कार्य करता है, तो right answer option number A है। क्वेश्चन नंबर चौबीस है हमारे पास, महानिदेशक किसी भी डाकघर के कार्य के समय को कब तक बढ़ा सकते हैं? तो आठ बजकर तीस मिनट तक बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे ये नहीं पूछा है तो कि किसको भी, किसी को भी बढ़ा सकते हैं, तो किसी भी को बढ़ा सकते हैं, मतलब सभी को नहीं बढ़ा सकते, नाइट पोस्ट ऑफिस का बढ़ा सकते हैं आठ बजकर तीस मिनट तक, ठीक है। तो आठ बजकर तीस राइट आंसर होगा क्योंकि उसी को बढ़ा सकते हैं और इसमें कुछ दिया नहीं है, स्पष्ट भी नहीं है, ठीक है। तो राइट आंसर वही होगा। और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, पंजीकृत और बीमित पत्रों का बुकिंग के लिए व्यावसायिक घंटे आमतौर पर कितना होता है? तो ऑप्शन नंबर बी छः से सात घंटे राइट आंसर रहेगा। आगे बढ़ेंगे अपने अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा गलत है? इनमें से कौन सा गलत है? तो option number D right answer होगा, उपरोक्त में से कोई भी नहीं। ये जो सभी है ये सभी बिल्कुल सही है। डाक का भुगतान आमतौर पर डाक टिकटों के माध्यम से होता है और डाक टिकटों के भुगतान के लिए राजस्व टिकटों का उपयोग नहीं किया जा सकता। Revenue stamps can not be use for payment of postage. डाक शुल्क का भुगतान franking machine के छापों के माध्यम से भी किया जा सकता है। तो सभी सही है, गलत तो कोई भी नहीं है। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन पे, निम्नलिखित में से कौन सा सही है? इनमें से सही कौन सा है? तो ऑप्शन नंबर सी है, ए और बी दोनों ही सही है ये, ठीक है। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट में, निम्नलिखित में से कौन सा सही है? ये भी सही वाला ही है, तो इसमें राइट आंसर है ट्वेंटी एट का सी, ए और बी दोनों ही सही है इसमें भी, ठीक है। जनता को सलाह दी जाती है कि अपंजीकृत पत्रों पत्रों और पैकेटों के बाहर मुहरों के लिए सीलिंग मोम का उपयोग ना करें, पर अगर कर ही लेते हैं क्योंकि इमरजेंसी है तो उसके बाहर पतला कागज़ या फिर एक रुई का टुकड़ा मोम का, तो वो लगाना चाहिए कुछ पतला, तो दोनों ही सही है ये, ठीक है। तो आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 29 पे, पीओ गाइड पार्ट एक के क्लॉज 17 के अनुसार कीमती पत्थर किसके द्वारा भेजे जा सकते हैं? कीमत केवल बीमित पत्र के द्वारा भेजे जा सकते हैं, इंश्योर्ड के द्वारा, ठीक है। तो <clears throat> आगे चलेंगे, पीओ गाइड पार्ट वन का कौन सा क्लॉज डाक टिकट लगाने के तरीके का वर्णन करता है? तो क्लॉज नंबर 23 है, जो कि पोस्टेज स्टैम्प्स कैसे लगानी है वैसा बताता है आपको, ठीक है। तो question number option number D right answer हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे अपने अगले क्वेश्चन में, टोक्यो ओलंपिक खेलों 2020 के लिए क्वालिफाई करने वाली पहली भारतीय फेंसर कौन है? ठीक है, तो फेंसर वो जो पतली सी तलवारबाजी होती है वो, और इसका राइट आंसर है भवानी देवी, सी ए भवानी देवी, ठीक है। तो option number C right answer हो जाएगा, ठीक है। तो करंट अफेयर्स के भी काफ़ी पूछे जाते हैं अब एग्जाम में, ओलंपिक्स के खास तौर से, तो वो याद रखने ज़रूरी है। राजा जनक के महल में भगवान शिव का दिव्य धनुष किसके द्वारा तोड़ा गया था? ये नहीं पता होगा किसी को, तो ऑप्शन नंबर बी राम के द्वारा तोड़ा गया था, ठीक है। आगे बढ़ेंगे अपने अगले क्वेश्चन पे, लोक नृत्य घुमरा किस राज्य से संबंधित है? तो उड़ीसा राज्य से संबंधित है, option number D right answer हो जाएगा। आगे चलेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर पे, आपने अपने दोस्त से पाँच सौ रुपये इस शर्त के साथ उधार लिए। जब मैं ये पढ़ रहा था Question paper तो मुझे काफ़ी हंसी आई इस पर, फिर भी आप लोग सुन लीजिए, ठीक है। तो आपने अपने दोस्त से पाँच सौ रुपये उधार इस शर्त के साथ उधार लिए कि जब वेतन वेतन मिलेगा तो पैसे वापस कर देंगे। यह आप यह तो आप जानते हैं कि पैसे देने के बाद उसे याद नहीं रहता है, ठीक है। सैलरी मिलने के बाद आप क्या करेंगे? चार ऑप्शन है, ये काफ़ी फनी है। देखें, रुको जब तक वो पैसे वापस करने के लिए नहीं कहता, अन्यथा पाँच सौ रुपये भूल जाओ, ठीक है। धन्यवाद के साथ दोस्त को पैसे लौटाएं, उसे और पाँच सौ रुपये देने के लिए अनुरोध करें, यह जांचने के लिए उसे याद है कि नहीं। और अगला है हमारे पास क्वेश्चन नंबर डी, शेयर बाज़ार में पाँच सौ रुपये का निवेश कर दे उसके, ठीक है। तो राइट आंसर इसमें रहेगा वैसे जो होना चाहिए नैतिकता के तौर पे वो है धन्यवाद करे अपने दोस्त का और उसको पैसे लौटा दे, पर ज़्यादातर दोस्त ऐसा करते नहीं है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे अपने अगले क्वेश्चन पे, थर्टी फाइव है, डाकघर के खुलने के समय अपने ग्राहकों के उपयोग के लिए रखा गोंद समाप्त पाया, ठीक है। तत्काल एक ग्राहक खुले लिफाफे के साथ बुकिंग के लिए आया और पैकिंग के लिए गोंद के लिए अनुरोध किया। <clears throat> आप डाकघर के MTS है, आप क्या करेंगे? ठीक है, चार ऑप्शन है, ग्राहक को बाजार से गोंद खरीदने के लिए कहें और पैकिंग के बाद बुकिंग के लिए आए, ऐसा कहें। ऑप्शन नंबर बी है, ग्राहक को बताएं कि नेटवर्क की समस्या है और दूसरे डाकघर में सेवा का लाभ उठाएं। ऑप्शन नंबर सी है, ग्राहक से एक घंटे के बाद आने का अनुरोध करें। और ऑप्शन नंबर डी है, असुविधा के लिए माफ़ी मांगे और पर्यवेक्षक से तुरंत परामर्श करके गम की व्यवस्था करें। तो राइट आंसर है असुविधा के लिए उनसे क्षमा मांगे <clears throat> और पर्यवेक्षक से कहकर तुरंत गम की व्यवस्था करें। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है आपका, तो जिसमें राइट आंसर रहेगा आपका ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, तो ज़ीरो। और question number thirty seven right answer रहेगा option number C forty four hundred percent. Question number thirty eight right answer रहेगा ऑप्शन नंबर ए दस। Question number thirty nine right answer रहेगा option number D. Question number forty right answer रहेगा ऑप्शन नंबर ए फोर्टी, ठीक है, rupees forty. Question number forty one right answer रहेगा ऑप्शन नंबर ए पाँच सही पाँच बटे नौ प्रतिशत। और क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, ठीक है, राइट आंसर रहेगा इसमें ऑप्शन नंबर डी पाँच साल। आगे चलेंगे question number forty three right answer रहेगा आपका सैंतीस साल, ऑप्शन नंबर ए। आगे बढ़ेंगे अब क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी चौदह घंटे। इसके आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव की ओर, तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव का थर्टी थ्री तैंतीस सही एक बटा तीन राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर छियालीस, क्वेश्चन नंबर छियालीस है आपका, भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा किस देश के साथ लगती है? भूटान, नेपाल, पाकिस्तान, बांग्लादेश। तो राइट आंसर रहेगा बांग्लादेश। रीज़न ये है कि ये तीन तरी तीन जगह से भारत से घिरा हुआ है। तो दशा दशाश्वमेध घाट किसके तट पर स्थित है? ठीक है, तो दशाश्वमेध घाट किसके तट पर स्थित है? ब्राह्मणी, बैतरणी, महानदी, खरस्रोता। ठीक है, तो इस क्वेश्चन में थोड़ा सा मुझे डाउट लगता है कि दशाश्वमेध घाट जो है वो गंगा नदी के किनारे स्थित है, काशी विश्वनाथ टेम्पल के, है ना, तो आ, काशी में, आ, तो बट इसमें कोई भी गंगा नहीं है, ना ही गंगा का कोई आ, दूसरा नाम दिया है, है ना। तो इसमें मुझे थोड़ा डाउट है क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन पे। आ, आप लोग बताएं मुझे कि अगर आपको इसका राइट आंसर पता है तो आ, कमेंट में ज़रूर बताएं। भारत का संविधान है फोर्टी एट, कठोर, लचीला, बहुत कठोर या फिर आंशिक रूप से कठोर, आंशिक रूप से लचीला। तो राइट आंसर है आंशिक रूप से कठोर है, आंशिक रूप से लचीला है, क्योंकि ना ही बहुत ज़्यादा कठोर है ये और ना ही इतना ज़्यादा लचीला है कि आसानी से इसमें अमेंडमेंट कर पाए। ठीक है, क्योंकि इसके लिए कोई भी अगर आपको संशोधन करना है तो उसके लिए एक जटिल प्रक्रिया है जो कि संविधान में ही लिखी गई है। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन है हमारा, भारत के सभी लोगों को वोट देने का अधिकार किस आधार पर दिया गया है? ऑप्शन नंबर ए शिक्षा, ऑप्शन नंबर बी आयु, ऑप्शन नंबर सी संपत्ति, ऑप्शन नंबर डी धर्म। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी आयु। 18 वर्ष से अधिक के वयस्क जो है वो वोट देने के अधिकार रखते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन क्वेश्चन नंबर डी है डक शब्द किसके साथ जुड़ा हुआ है, सॉकर, वॉलीबॉल, गोल्फ या फिर क्रिकेट, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी है क्रिकेट। जब भी कोई बल्लेबाज जीरो पे आउट होता है, शून्य पर आउट होता है, तो उसे डक कहते हैं, ठीक है। तो ये थी छत्तीसगढ़ सॉरी Odisha Circle का आपका सेट ए है ये, ठीक है। तो इसका आंसर की। बाकी उम्मीद करता हूँ मैं कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा अपने हर एक दोस्त के साथ जिसने भी ये एग्ज़ाम दिया है, और हमारे चैनल के साथ बने रहें। पहली बार अगर आप इस चैनल पे आए हैं घूमते फिरते तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए वीडियो को और सब्सक्राइब कर दीजिए इस चैनल को, क्योंकि यहाँ पे आपको एग्ज़ाम से रिलेटेड ऐसा ही कंटेंट मिलता रहेगा। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। शुभ रात्रि।